बिलासपुर गांव में रामू अपनी दिनचर्या से बहुत खुश होता। वो हमेशा की तरह बाजार सब्जियां लेकर जाता और उससे अच्छा मुनाफा कमा के घर आता। एक दिन वो बाजार से सब्जियां बेचकर घर आ ही रहा होता है कि
आज कल गांव में चोरियां बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। जब देखो कभी यहाँ चोरी तो कभी वह, मुझे भी पता नहीं क्यों आज बहुत घबराहट हो रही है। आज मेरी सभी सब्जियां बिक गईं, जिससे मुनाफा अच्छा हुआ है। मुझे जल्दी इस रास्ते से निकलकर घर पहुंचना होगा, नहीं तो मेरे ऊपर अगर किसी चोर ने हमला किया और मेरे सारे पैसे लूट लिए तो मैं पूरा बर्बाद हो जाऊंगा।
इतना बोलकर रामू तेजी से अपने घर की ओर जाने लगता। ये कुछ दूर गया ही होता है कि सामने उसे एक आदमी मिलता जो हाथ में गन लिए रामू को बुरी तरह से घूर रहा होता। आज फिर मुझे एक बकरा अच्छा खासा माल लेकर मिल गया। चलो अब तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो जितने भी पैसे तुम्हारे पास हैं सभी मेरे हवाले करो, नहीं तो यहां से जिंदा नहीं जा पाओगे।
अरे बाप रे, आज तो बहुत बुरा फंस गया। इसके पास तो हथियार है, इसे मैं अगर अपने पैसे नहीं देता हूँ तो ये मुझे यही मार देगा। ये मेरी दिन भर के मेहनत की कमाई है। चलो पहले जैसे तैसे करके यहाँ से जान बचा के भागता हूँ, फिर कुछ सोचूंगा।
तुम इतना क्या सोच रहे हो? लगता है तुम्हें तुम्हारी जान से ज्यादा ये पैसे प्यारे हैं। मैं अभी तुम्हें इस दुनिया से अलविदा करता हूं। चोर के इतना बोलते ही रामू पूरा घबरा जाता और बोलता, नहीं, तुम मुझे कुछ नहीं करना, मैं तुम्हें सारे पैसे दे रहा हूं, मुझे यहां से जाने दो, मेरे बीवी बच्चे मेरा इंतजार कर रहे हैं। ये लो तुम सारे पैसे। उसके बाद रामू सारे पैसे देकर भागते हुए यहां से घर की ओर जाने लगता। ये कुछ दूर जाता और अकेले बिच जंगल में बैठकर बोलता,
अब मैं घर जाकर अपने बीवी बच्चों को क्या मुंह दिखाऊंगा? कैसे उनसे कहूंगा कि मेरे दिन भर के कमाए हुए पैसे एक चोर मुझसे छीन कर ले गया। सभी के दिल टूट जाएंगे और मैं उन सबका मायूस चेहरा नहीं देख पाऊंगा। हे भगवान, अब मैं क्या करूं इस चोर से? मैं हाथापाई भी नहीं कर सकता था। जो उससे बच के भाग पाता, उसके हाथ में तो साक्षात मौत का खिलौना था।
माँ, आज पापा बाजार से आने में बहुत देर कर रहे हैं। अब तक तो वो घर आ जाते थे ना, लेकिन आज वो इतना देर क्यों कर रहे हैं? मुझे उनसे आज ढेर सारी बातें करनी थी। आज मेरे स्कूल में मेरी बहुत तारीफ हुई है। सारे टीचर मेरी पढ़ाई से बहुत खुश थे।
अरे वाह बेटा, मुझे तुम पर गर्व है।
तुम बस ऐसे ही पढ़ाई में मन लगाए रहो और खूब आगे बढ़ते रहो। पापा की चिंता तो मुझे भी हो रही है। बेटा, अभी तक वो घर आ जाते थे, पता नहीं क्यों आज इतना देर कर रहे हैं। तुम चिंता नहीं करो, हो सकता है उनकी सब्जियां अभी नहीं बिकी हो, इसलिए उनके आने में देर हो रही है।
मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं ऐसे खाली हाथ कैसे घर जाऊंगा? मेरी दिन भर की मेहनत थी, वो अब चाहे जो हो, मैं अपने पैसे लेकर ही घर जाऊंगा। क्यों ना मैं पुलिस के पास जाकर सारी बातें बता दूं? हाँ, ये अच्छा तरीका है, पुलिस ही मुझे मेरे पैसे दिलवा सकती है। इतना बोलकर रामू भागते हुए पुलिस के पास जा ही रहा होता है कि सामने उसके एक कछुआ आता और रामू से बोलता, क्या बात है भाई, इतने परेशान होकर भागते हुए कहाँ जा रहे हो? कोई परेशानी है क्या? सबसे पहली बात, तुम मुझे देखकर घबराना नहीं। मैं शुरू से ही बोल सकता हूं, क्योंकि मुझे एक साधु द्वारा वरदान मिला हुआ है। मैं कभी भी कोई भी भाषा में बात कर सकता हूं और कहीं भी गायब होकर जा सकता हूं। अरे वाह, मैं तो अचानक तुम्हें देखकर घबरा ही गया था, इतना विशाल कछुआ मेरे सामने। लेकिन तुमने अपने बारे में बताकर मेरे जान में जान डाल दी। मैं मैं बहुत ही मुसीबत में फंसे हूं भाई। मैं एक छोटे से परिवार को लेकर अपने गांव में रहता हूं और खेती बाड़ी करके जो सब्जियां उगाता हुई उसे बाजार में बेचकर अपना घर का खर्चा चलता हूं। लेकिन एक चोर ने हाथ में हथियार लिए मुझसे मेरे सारे पैसे छीन लिए। अब मैं इस हालत में घर कैसे जाऊं? मेरे बीवी बच्चों को इसके बारे में पता चलेगा तो उनका दिल टूट जाएगा। इसलिए मैं पुलिस के पास उस चोर की शिकायत करने जा रहा हूं। तुम चिंता नहीं करो भाई, मैं अभी तुम्हारे पैसे वापस दिलाता हूं और उस चोर को उसके लिए की सजा देता हूं। वो न जाने कितने गरीब लोगों को हथियार दिखाकर उन्हें लूटता होगा, उन्हें बर्बाद करता होगा। आज उसकी अक्ल ठिकाने लानी होगी। इतना बोलते ही कछुआ जादू करता, जिससे तुरंत गायब होकर चोर कछुए के पास आ जाता। चोर जैसे ही इन दोनों को देखता चौंक जाता। मैं अचानक से यहां कैसे आ गया? अरे बाप रे, इतना विशाल कछुआ मैंने पूरी जिंदगी में पहली बार देखा है कहीं। ये कोई राक्षस तो नहीं, ये पक्का कोई मायावी दानव ही होगा जो मुझे क्षण भर में ही वह से गायब करके यहां ले आया। तुमने बहुत लोगों को सताया है, बहुत लोगों के मेहनत की कमाई खाई है। ना जाने लोग कुछ पैसे कमाने के लिए कितने ठोकर खाते हैं, कितने पसीने बहाते हैं, तब जाकर उन्हें कुछ पैसे नसीब होते हैं। और तुम हाथ में एक जानलेवा हथियार लेकर उनके सभी कमाई छीन लेते हो। आज मैं तुम्हें यही जिंदा खा जाऊंगा।
तब जाकर मेरे मन को शांति मिलेगी और तुम्हें तुम्हारे कर्मों का फल। कछुआ जैसे ही इतना बोलता, चोर की हालत खराब हो जाती और बोलता, मुझे माफ कर दो, मुझे कुछ नहीं करना। मैं आज से सभी गलत काम को त्याग दूंगा। कभी किसी गरीब के पेट पे लात नहीं मारूंगा। बस मुझे कुछ नहीं करना। मेरे बीवी बच्चे मेरा इंतजार कर रहे हैं, मेरे बाद उनका क्या होगा? मैं अपनी गलती को मानता हूं, मैंने बहुत को तकलीफ दी है, बहुतों को सताया है, लेकिन मैं आज से वादा करता हूं, मैं सभी गलत काम त्याग कर मेहनत की रोटी खाऊंगा और जरूरतमंदों की मदद करूंगा। इतना बोलकर चोर सारे पैसे रामू को वापस लौटा देता और अपनी गलती का पछतावा करने लगता।